36 गड़ के जंबो खबर, किसिम किसिम के मनोरण जब कारिकरम अउव लाइब डिजिकल टीवी देखे पर हमर पेज़बुग पेज, नुज स्थाटिस इस लाइब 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 कराम जय जोहार बिलासपूर जिला के अंतरगत रदनपूर बिलगहना मार्गमा रातमा रतनपूर पुलिस दौरा पेट्रोलिंग गस्त के दुरान चोरी के भारी मात्रा मां डीजल पकड़े गए एकर पहली भी ये शेत्र मा कुछ दिन ले खड़े गाड़ी ले डीजल चोरी हो है एकर जानकारी मिलत रही से जिकर चलते रतनपूर पुलिस ये मामला लाग गंभीरता से लेत हुए रात करीब डेड़ बजे रतनपूर के नजदी की ग्राम सिल्ली मोड के पास चोरी के पुलिस पेट्रोलिंग गाड़ी के आगे पीछे होत रही से उकर बाद उमाले दू युवक उतर के पुल के पास डीजल ले भरे हुए जर्किन ला चुपाये के प्रयास करत रही है यही दोरान संदे के अधार मा रतनपूर टी आई क्रिशना पार्टले अपन टीम के संग उहां पहुचीज तो दूनो युवक के द्वारा उहां ले भागे के प्रयास करे गई है जमा पुलिस टीम हाद दूडा के दूनो युवक ला मौका मही धर्दबोचीज पुश्ताच करे गई है तो इमामला के खुलासा होई है कि रस्ता मा खड़े ट्रक आदी वाहन मन के टंकी लग खोल के पानी खीचे वाला मोटर पंप के पाइप द्वारा जर्किन मा डीजल चोरी के वारदात लाउखर द्वारा अंजाम देह जात रही से इकर पास ले 50 लीटर वाले दूठन जर्किन मा कुल 90 लीटर डीजल जब्त करे गए है पकड़े गया रोपी मनमा रा पास अहोई के संभावना जदाए जवात है अब कर देली के पेटोलिंग के रूप में कल रात में निकले वी थी और पेटोलिंग के दौरान पेटोलिंग वहान में त्याइए कृष्णा पाटले मैं और मेरे स्टाप अनिल साहू फेड कॉंस्टेबल और एक दूब करके व बुलेरो वहान कभी आगे बढ़ जा रही थी गाड़ी को डाट हुआ और इसके पीछा कि गाड़ी जो है एक पूल के पास रुकी और वो उसमें से तो लड़के उतरे और वो पूल की और शागने लगे तो वहाँ पार पुलीस उतर के जब नस्दीक पूची थे भागने लगे इनको पकड़े और इनसे पुष्टाच किया गया और इहोंने अलग अलग गाड़ियों से डिजल चुरी करना स्विकार किया और डिजल जो यह पूल की नीचे छिपाक रखे थे और उससे दो पचास लीटर वाले बड़े जैरेकिन में करीब 90 लीटर जो है इनसे आर दिन के अंतराल में इस तरह आते थे और इस चूरी करके उधर चले जाते थे आज कल पुलीस ने अच्छे कार वहे कि कि इनको पकड़ लिया है चटी सब रेक बरी हां रुक अथन फिरापमन बने रहोमर संग दिखत रहों न्यूस 36 चटीस गड़ के आवाज